दोस्तों मान लीजिए आपके पास डेट के हिसाब से अर्निंग दिया हुआ है कि आप किस डेट में कितना अर्निंग किए हो और आपको निकालना हो कि इस मंथ में या इस ईयर में कितना अर्निंग हुआ है, तो आप ये कैसे निकाल सकते हैं, चलिए जानते हैं। सबसे पहले हम लोग अगस्त महीने में कितना अर्निंग हुआ था निकालना सीखते हैं। तो इसके लिए हम लोग एक छोटा सा फंक्शन यूज करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इक्वल टू का साइन लगा लेते हैं। उसके बाद हम लोग टाइप करते हैं sum product. Sum product के बाद हम लोग यहाँ पे दो हाइफन देंगे, ठीक है, दो हाइफन दे रहे हैं एग्जैक्ट मैच के लिए। उसके बाद ब्रैकेट ओपन करेंगे और हम लोग को क्या निकालना, अगस्त मंथ का सम निकालना है। तो इसके लिए हम लोग मंथ का निकालना है, तो सबसे पहले हम लोग मंथ लिखेंगे एम ओ एन टी एच, ठीक है, ब्रैकेट ओपन करेंगे और यहाँ से हम लोग इसको सेलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल शिफ्ट और डाउन एरो से पूरा सेलेक्ट कर लेंगे। फिर से हम लोग यहाँ से स्क्रॉल करके वापस आते हैं, इसको क्लोज करते हैं ब्रैकेट को। उसके बाद हम लोग इक्वल टू लगाते हैं और अगस्त कौन सा महीना है, आठवां महीना, तो हम लोग यहाँ पे आठ लिखते हैं, ब्रैकेट क्लोज करते हैं और एक ब्रैकेट क्लोज करते हैं और इंटर की प्रेस कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे नाइन आंसर आया। इसका मतलब यह हुआ कि मेरे पास जो डाटा है अगस्त महीना का नाइन है। तो चलिए हम लोग चेक कर लेते हैं, यहाँ से हम लोग चेक करते हैं। देखिए चलिए इसको हम कलर कर लेते हैं थोड़ा सा, जिससे आपको दिखाई दे। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक अगस्त का महीना है और इसका डाटा यहाँ पे है। तो मुझे इसका सम करना है। तो सम करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके लिए मैं फिर यहाँ वापस आऊँगा और यहाँ से पीछे वाला जो ब्रैकेट है उसको हटा दूंगा। उसके बाद मैं यहाँ पे एस्ट्रिक का साइन लगाऊंगा, गुना का साइन लगाते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, अर्निंग पर डे है उसमें पहला रो को हम सेलेक्ट करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट और डाउन एरो से पूरा सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद ऊपर आते हैं फिर से और ब्रैकेट क्लोज करते हैं और इंटर की प्रेस करते हैं। तो देखिए fifty seven thousand eight hundred fourteen आया। तो चलिए हम लोग इसको भी चेक कर लेते हैं कि यार सही आया या गलत आया है। तो इसके लिए हम लोग सम फंक्शन का यूज करेंगे। चलिए देखते हैं, equal to sum bracket open करते हैं और यहाँ से पूरा इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, ब्रैकेट क्लोज करते हैं, इंटर की प्रेस करते हैं। तो देखिए दोनों बराबर हैं, मीन्स मेरा आंसर सही है। तो चलिए अब सितंबर महीना का अर्निंग निकाल के देखते हैं। तो इसके लिए हम लोग फिर से इक्वल टू लगाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे sum product, दो बार हाइफन साइन, ब्रैकेट ओपन करेंगे। सितंबर महीना का निकालना है, मीन्स मंथ का फॉर्मूला लगेगा, मंथ लिखेंगे, ब्रैकेट ओपन, यहाँ से हम लोग पूरे को सेलेक्ट कर लेते हैं कंट्रोल शिफ्ट और डाउन एरो से। फिर से यहाँ रिटर्न बैक आते हैं, ब्रैकेट क्लोज करते हैं, इक्वल टू, और यहाँ पे सितंबर महीना कौन सा महीना है, नौवां महीना है, तो यहाँ पे नाइन लिखेंगे, ब्रैकेट क्लोज, ब्रैकेट क्लोज और इंटर की प्रेस करेंगे। तो देखिए यहाँ पे फिफ्टीन आया। फिफ्टीन इसलिए आया कि देखिए नीचे सितंबर महीने का डाटा जो है मेरे पास टोटल फिफ्टीन है।
तो फिफ्टीन आ गया। तो सम निकालना है, तो सम निकालने के लिए फिर से हम लोग यहाँ पे आएंगे, पीछे वाला ब्रैकेट को हटा देंगे, एस्ट्रिक का साइन लगाएंगे और यहाँ से अर्निंग पर डे है उसको सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो से पूरा जाएंगे नीचे तक, सेलेक्ट कर लेंगे, फिर से यहाँ से रिटर्न हो जाएंगे। रिटर्न होने के बाद ब्रैकेट क्लोज करेंगे और इंटर की प्रेस कर देंगे। तो देखिए एक लाख उनतीस हज़ार चार सौ उनचालीस ये जो मेरा सितंबर महीने का अर्निंग है। चलिए इसको भी चेक करके देखते हैं सम फार्मूला से। इसके लिए हम लोग इक्वल टू लगाएंगे, सम ब्रैकेट ओपन, और सितंबर महीना का जितना भी डाटा है उसको हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक। उसके बाद फिर से वापस आएंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और इंटर की, देखिए दोनों इक्वल हैं, मीन्स हम लोग सही जा रहे हैं। तो चलिए अब हम पूरे साल का डेटा निकालते हैं। मान लीजिए मुझे 2020 का टोटल अर्निंग चाहिए और 2021 का टोटल अर्निंग चाहिए, तो इसके लिए हम लोग इक्वल टू लगाएंगे। यहाँ पे इक्वल टू के बाद sum product, दो हाइफन लगाएंगे, ब्रैकेट ओपन, और यहाँ पे मुझे ईयर का निकालना है, इसलिए हम ईयर का फॉर्मूला लगाएंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और यहाँ से पूरे को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद वापस आ जाएंगे, ब्रैकेट क्लोज इक्वल टू, और हम लोग को क्या निकालना है, 2020 का डाटा निकालना है। तो यहाँ पे हम 2020 लिखेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, फिर ब्रैकेट क्लोज करेंगे, इंटर की प्रेस करेंगे। तो देखिए 2020 का डाटा मेरे पास चार ही है। चलिए चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे चार डाटा है, बाकी बात 2021 का डाटा है। तो सम निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, फिर से वहीं जाएंगे, पीछे वाला ब्रैकेट को हटाएंगे, एस्ट्रिक का साइन लगाएंगे और पूरे डाटा को हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर से वापस आएंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और इंटर की प्रेस कर देंगे। तो देखिए 2020 में जो टोटल अर्निंग हुआ है इतना हुआ है। तो चलिए अब 2021 का भी निकाल लेते हैं। Equal to sum product, double hyphen लगाएंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे, यहाँ पर भी ईयर का हमको फॉर्मूला लगाना होगा, ईयर। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, पूरे डाटा को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद वापस आते हैं, ब्रैकेट क्लोज करते हैं, इक्वल टू, और यहाँ पे मुझे 2021 का डाटा चाहिए, इसलिए यहाँ पे 2021 लिखेंगे, bracket close, bracket close, enter की प्रेस करेंगे। तो 2021 का डाटा टोटल 24 है मेरे पास। तो चलिए इसका सम निकालते हैं। तो सम निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे वापस आते हैं, यहाँ पे पीछे वाला जो ब्रैकेट है उसको हटा देते हैं, यहाँ पे एस्ट्रिक का साइन लगाते हैं और यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो से पूरा सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर से वापस आते हैं, यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज करते हैं और इंटर की प्रेस कर देते हैं। तो देखिए 2021 में टोटल अर्निंग मेरे पास इतना है। आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।